देखो क्वेश्चन नंबर है सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या दिया है, यदि cos थीटा बराबर a अपॉन बी तो tan थीटा का मान क्या होगा। अब देखो tan थीटा का मान निकालना है, हमें cos का मान दे रखा है। वैल्यू देख रहे हो आप, थोड़ी सी अलग है, थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन होगा पर डरने की जरूरत नहीं है, है बहुत सिंपल क्वेश्चन। जहां वैल्यू नहीं आती है ना, ए बी सी आ जाता है तो थोड़ा सा लंबा हो जाता है, पर कुछ नहीं है, आपको कैलकुलेशन ही करनी है। देखो कैसे करेंगे इस प्रश्न को। cos थीटा बराबर दे रखा है ए अपॉन बी, ठीक है। हम जानते हैं कि साइन स्क्वायर थीटा बराबर होता है ब्रैकेट में one minus cos square theta होता है, फॉर्मूले by the sine square theta plus cos square theta बराबर वन, उस फॉर्मूले से, है ना। अब देखो यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा नहीं, क्या होगा, साइन थीटा। अब साइन थीटा बराबर निकाल लेते हैं हम, क्योंकि मैंने यहाँ पे स्क्वायर रूट लगा दिया इसलिए यहाँ स्क्वायर नहीं रहेगा। तो वन माइनस कॉस थीटा की वैल्यू क्या दी है, देखो ए अपॉन बी दी है तो A square upon B square लिख सकते हैं। तो साइन थीटा बराबर आएगा B square minus A square upon B square, ठीक है। अब देखो बी स्क्वायर पे से तो हट जाएगा इस, मतलब स्क्वायर रूट, तो B square minus A square upon B यहां रह जाएगा सिर्फ आपका स्क्वायर रूट ऊपर। अब साइन थीटा की वैल्यू ये आ गई है ना, क्या ही निकल के साइन थीटा की value B square minus A square upon B. ये तो आ गई मेरे पास साइन थीटा की वैल्यू। मुझे किसकी वैल्यू चाहिए, टेन थीटा की निकालनी है, टेन थीटा निकालना है। अब टेन थीटा बताओ जरा क्या होता है, sine theta upon cos theta होता है, sine theta upon cos theta होता है। अब साइन थीटा की वैल्यू कितनी निकाली है जरा पढ़ के बताओ, B square minus A square upon B. अब कॉस देखो कहाँ दे रखा है, नीचे। कॉस की वैल्यू क्या थी, ए अपॉन बी, तो कॉस की वैल्यू अगर मैं ए अपॉन बी लिखूंगा, अगर वो नीचे है तो क्या लिख सकते हैं, बी अपॉन ए। अपोजिट कर देंगे क्योंकि अगर मैं नीचे वैल्यू लिखूंगा वो ऊपर चली जाएगी बी और ए नीचे आ जाएगा, है ना। तो बी से बी यहाँ पे देखोगे आप कट जाएगा, बी से बी को काट सकते हैं। तो अब आप क्या करेंगे, अब देखो आपका क्या आया स्क्वायर रूट में B square minus A square upon A. तो टेन थीटा की वैल्यू क्या आ गई बेटा, B square minus A square upon A. इसका मतलब कौन सा ऑप्शन सही हुआ, option number D. Option number D आपका राइट आंसर है, बिल्कुल यही आंसर होगा। अगर आपका कुछ और आ रहा है तो डेफिनेटली गलत होगा। ठीक है बेटा, कैसे आंसर आया ये आप देख लो। ये क्वेश्चन डेफिनेटली दो नंबर में आ सकता है, ये एक नंबर जैसा क्वेश्चन नहीं है, ये एक नंबर लाइक क्वेश्चन नहीं है, दो नंबर का क्वेश्चन है। दो नंबर में आएगा तो आप कैसे सॉल्यूशन करके आएंगे, सिमिलरली ऐसे ही क्वेश्चन सॉल्व करके आएंगे तभी आपको दो नंबर मिलेंगे।